नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करने वाले हैं कक्षा 8 के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक के अंतर्गत आने वाले अध्याय 8 की, जिसका शीर्षक है बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ। इसमें हम प्रश्नावली 8.2 पर आज चर्चा करने वाले हैं मुख्य रूप से। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्रश्न क्रमांक 1 की। लिखा हुआ है, निम्नलिखित एक पदी युग्मों का गुणनफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए, इसमें पहला प्रश्न हमारे सामने दिया हुआ है, लिखा हुआ है 4 और 7 पी। तो हमें इसका गुणनफल ज्ञात करना है। अब देखिए कैसे ज्ञात करते हैं गुणनफल, बहुत ही सरल है। संख्या का संख्या में गुणा कर देंगे और जो अल्फ़ाबेट है, वर्ण है जो लिखे हुए, जैसे पी लिखा हुआ है, इसको आप वैसा का वैसा लिखेंगे, है ना। अगर एक और पी साथ में होता तो फिर उसकी जो घात है उसमें वृद्धि हो जाती। देखेंगे कैसे, इसे आपको इस तरह से हल करना रहेगा। चार का गुणा आपको सरलता से सात से करना है, गुणे में पी तो है ही, है ना। तो ये हो जाएगा आपका सात चौक अट्ठाईस पी। ये आपका पहला प्रश्न हल हो गया। इसी तरह से दूसरा वाला हल करते हैं। देखिएगा क्या लिखा हुआ है, ऋण चार पी और सात पी लिखा हुआ है। तो आपको यहाँ पे भी यही करना है, बस कुछ नहीं करना है। ऋण चार गुणा होगा इसका आ, सात से गुणा पी गुणा पी है ये, तो आप इसको लिख देंगे ऋण अट्ठाईस और दो बार पी है तो पी की घात दो हो जाएगा। इस तरह से हमें इसे हल करना है। अब तीसरे वाले को समझिए। तीसरा वाला क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है ऋण चार पी और इसके साथ गुणा करना है सात पी क्यू का। तो बस यही करेंगे जो अभी हमने यहाँ पे किया था, इसके लिए कुछ भी अलग से नहीं करना। ऋण चार गुणा सात गुणा पी गुणा पी गुणा क्यू। अब देखते हैं, हल करते हैं इसे। तो ये हो जाएगा ऋण अट्ठाईस पी की घात दो और क्यू, ये हो गया। इसके बाद में चौथे वाले प्रश्न पर आते हैं। चौथा प्रश्न दिया हुआ है चार पी की घात तीन और लिखा है ऋण तीन पी। तो अब इसे कैसे हल करेंगे, तो आपको बस इसे इस तरह से हल करना है कि आपको लिखना पड़ेगा चार गुणा ऋण तीन, है ना। ऋण चिन्ह अगर है तो कोष्टक में लिखिएगा, प्रयास कीजिएगा, है ना, कभी भी। फिर पी की घात तीन है और एक बार पी है, तो ये हो जाएगा ऋण बारह, है ना, इस तरह से लिखेंगे ऋण बारह पी की घात चार, इस तरह से ये हो जाएगा आपका। इसके बाद में अब पांचवें प्रश्न पर आते हैं। पांचवा प्रश्न क्या लिखा हुआ है, पांचवा प्रश्न लिखा हुआ है चार P और शून्य। अब देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, चार गुणा पी गुणा शून्य, किसी भी संख्या का अगर आप शून्य से गुणा करते हैं तो आप जानते हैं बहुत अच्छे से कि जवाब जो है वो हमेशा शून्य ही आता है। तो इस तरह से ये प्रश्न क्रमांक एक के जो पांचों प्रश्न थे वो हमने हल कर लिए हैं और आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे अभी खींच सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रश्न क्रमांक दो की। ये प्रश्न क्रमांक दो हमारे सामने दिया हुआ है। लिखा है क्या, निम्नलिखित एक पदी युग्मों के रूप में लंबाई एवं चौड़ाई रखने वाले आयतों का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ठीक है, बहुत ही सरल है। अब हमें कुछ भी नहीं करना है, इसमें लंबाई चौड़ाई दी हुई है और हमें आयतों का क्या ज्ञात करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। आप जानते हैं कि आयत के क्षेत्रफल का जो सूत्र है वो होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, है ना। ठीक है, तो अब देखिए मैं आपके सामने अभी हल कर देता हूँ, बड़ी सरलता से सारे के सारे हल हो जाएंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले पहला वाला करते हैं। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं आयत का क्षेत्रफल, ठीक है, बराबर क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई, यही होता है। अब देखिए लंबाई गुणा चौड़ाई मतलब अब इसमें लंबाई कितनी दी है पहले वाले प्रश्न में, P है ना, और चौड़ाई कितनी दी है Q, तो ये हो जाएगा कितना PQ, और जो भी इकाई होगी उसका वर्ग हो जाएगा अपने आप, तो इकाई यानी वर्ग इकाई, ये आपका उत्तर हो गया। ठीक है, इसके बाद में दूसरा वाला हमें क्या दिया हुआ है, है ना। अब दूसरा वाला जो दिया है हमें, उसके लिए हमें यहाँ पे मैं दूसरा वाला हल करता हूँ, ते आयत का क्षेत्रफल। इसी तरह से हमें स्टेप बाय स्टेप हल करना है, है ना। लंबाई गुणा चौड़ाई ये हो जाएगा। तो लंबाई कितनी दी है यहाँ पे, दस एम गुणा चौड़ाई कितनी दी है, फाइव एन, है ना। तो ये हो जाएगा दस पंचे पचास एम एन वर्ग इकाई। ठीक है, तो ये आपका दूसरे का उत्तर हो गया। अब तीसरे पे आते हैं हम। तीसरा प्रश्न क्या दिया है, ठीक है, तो यहाँ पे भी हमें यही करना पड़ेगा, आयत का क्षेत्रफल, तो हम यहाँ पे लिख देंगे लंबाई गुणा चौड़ाई, इस तरह से। और जैसा कि प्रश्न में दिया है बीस एक्स की घात दो गुणा पाँच वाई की घात दो, ठीक है। तो बीस पंजे सौ हो जाएगा, एक्स की घात दो वाई की घात दो, इस तरह से, और वर्ग इकाई, ये जो है आपका हल हो गया, ठीक है, इस तरह से। अब हम आगे बढ़ते हैं, चौथे प्रश्न की बात करेंगे। चौथा प्रश्न क्या दिया हुआ है उसको हम देखते हैं। पहले मैं सूत्र लिख देता हूँ। आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणा चौड़ाई के। और अब देखते हैं प्रश्न चौथा क्या दिया है। दिया है चार एक्स तीन एक्स स्क्वायर, तो ये इसकी लंबाई हो गई और ये इसकी चौड़ाई हो गई, तो ये हो जाएगा बारह एक्स की घात तीन वर्ग इकाई, ठीक है। तो ये आपका जो है इसका उत्तर हो गया। अब पांचवा वाला करते हैं, वही लिखना होगा हमें, आयत का क्षेत्रफल बराबर से, आयत का क्षेत्रफल बराबर से क्या लिखना होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई, है ना, यही आएगा। तो अब लंबाई गुणा चौड़ाई करेंगे तो अब मान रख देते हैं। पांचवा में क्या दिया हुआ है, थ्री एम एन और फोर एन पी, ठीक है, three M N into four N P, तो तीन का गुणा चार से हो जाएगा बारह एम एन की घात दो हो जाएगा और पी वर्ग इकाई, इस तरह से, ठीक है। तो ये आपका जो है पांचवे का उत्तर हो गया। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये जो प्रश्न क्रमांक दो के अंदर पांच प्रश्न दिए थे दो के अंतर्गत, उन्हें हमें इसी तरह से इसी प्रकार से हल करना है, ठीक। अब आते हैं प्रश्न क्रमांक तीन में। प्रश्न क्रमांक तीन में हमसे कहा जा रहा है कि हमें जो है गुणनफलों की सारणी को पूरा करना है, ठीक है। अब गुणनफलों की सारणी को पूरा करना है से तात्पर्य है कि गुणा कर करके उत्तर यहाँ पे सारणी में भरने हैं, ठीक है। अभी कर देते हैं, बहुत ही सरल है। सबसे पहले तो देखिए दो एक्स का गुणा जब आप दो एक्स से करेंगे तो चार एक्स स्क्वायर आ जाएगा, है ना। ठीक है, तो अब मैं आपके सामने करके बताता हूँ, सीधे सीधे मैं यहाँ पे भरने का प्रयास करता हूँ, उसको हल करके बताता हूँ। ठीक है, जैसे पहले ये दो एक्स का गुना ये दो एक्स के साथ हुआ, फिर ये दो एक्स का गुना इसके साथ होगा, फिर इसके साथ होगा, फिर इसके साथ, फिर इसके साथ, फिर इसके साथ। ठीक है, इस तरह से हमें इसे हल करना है और हमारे उत्तर आ जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले जब दो एक्स का गुना आप ऋण पाँच वाई से करेंगे तो जवाब आ जाएगा दो पंचे दस, है ना, आ, वो भी ऋण का आएगा, ऋण पाँच है क्योंकि ऋण दस एक्स वाई ये आएगा। तो आप यहाँ पे लिख दीजिए ऋण दस एक्स वाई। ठीक है, फिर इसी दो एक्स का गुना जब आप करेंगे तीन एक्स स्क्वायर से तो जवाब आ जाएगा दो तिया छः एक्स की घात तीन, है ना। तो यहाँ पे आ जाएगा छः एक्स की घात तीन। ठीक है, फिर इसी तरह से जब आप इस दो एक्स का गुना करेंगे ऋण चार एक्स वाई से तो हो जाएगा ऋण आठ एक्स की घात दो वाई। तो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा ऋण आठ एक्स की घात दो वाई। इस तरह से आपको ये लिखना पड़ेगा। फिर इसके बाद में जब आप इसी दो का गुणा करेंगे दो एक्स का सात एक्स की घात दो वाई से तो ये हो जाएगा सात दूनी चौदह एक्स की घात तीन वाई। ठीक है, तो आपको यहाँ पे लिखना है चौदह एक्स की घात तीन वाई। और इसी तरह से जब आपको दो एक्स का गुणा करना है ऋण नौ एक्स की घात दो वाई की घात दो से तो हो जाएगा ऋण अट्ठारह एक्स की घात तीन वाई की घात दो। तो आपको लिखना पड़ेगा ऋण अट्ठारह एक्स की घात तीन वाई की घात दो। इस तरह से ये हमारा पहला वाला हमने भर दिया है। अब दूसरा वाला करते हैं। दूसरे वाले में हमें क्या करना है, देखिए दूसरा वाला जो है वो है ऋण पाँच वाई, इसका गुणा करना है हमें सबसे पहले ऋण पाँच वाई से, तो कितना आएगा, ऋण ऋण तो धन हो जाएगा, पच्चीस वाई की घात दो, है ना। तो ये हो जाएगा पच्चीस वाई की घात दो। अच्छा, इसमें दो एक्स से भी करना है तो अब दो एक्स से करते हैं, तो हो जाएगा ऋण दस एक्स वाई, तो हो जाएगा ऋण दस एक्स वाई। इसी तरह से हमें इसका गुणा करना है। अब तीन एक्स से तो हो गया इसका, ऋण चार एक्स वाई से, तो ये हो जाएगा कितना, ऋण और ऋण धन हो जाएगा बीस एक्स वाई की घात दो, है ना, बीस एक्स वाई की घात दो, बीस एक्स वाई की घात दो, ठीक है। फिर ऐसे ही इसका गुणा आपको करना पड़ेगा, कैसे, सात एक्स की घात दो वाई से, तो ऋण आएगा सबसे पहले तो, है ना, पाँच सात पैंतीस भी आ जाएगा, एक्स की घात दो जैसा का वैसा, वाई की घात भी कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी, तो ये हो जाएगा ऋण पैंतीस एक्स की घात दो वाई की घात दो, ऋण पैंतीस एक्स की घात दो वाई की घात दो, इस तरह से ये हो गया। इसके बाद में अब आगे बढ़ते हैं हम, इसका गुणा करते हैं किसके साथ में, ऋण नौ एक्स की घात दो वाई की घात दो के साथ में, तो ऋण ऋण धन हो जाएगा, पाँच नौ पैंतालीस हो जाएगा, एक्स की घात दो जैसा का वैसा वाई की घात तीन हो जाएगी, तो हो जाएगा पैंतालीस एक्स की घात दो वाई की घात तीन, है ना। तो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा पैंतालीस एक्स की घात दो वाई की घात तीन। इस तरह से आपने ये वाला भी पूरा कर लिया, ठीक है। अब हम अगले पे आते हैं। अब यहाँ पे हमें तीन एक्स की घात दो का गुणा करना है ना, ये वाला कर रहे हैं हम, ये वाले तो हो गए, ठीक है। तो तीन एक्स की घात दो का गुणा सबसे पहले करना है किसके साथ में, दो एक्स के साथ में। तो जब आप दो एक्स के साथ में करेंगे तो वही तीन दूनी छः एक्स की घात तीन हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा छः एक्स की घात तीन, ठीक है। इसके बाद में अब दो एक्स से नहीं करना है आपको, अब करना है ऋण पाँच वाई से। तो तीन पाँच ऋण पंद्रह, क्योंकि ऋण का चिन्ह पाँच के साथ है, एक्स की घात दो और वाई जैसा का वैसा, तो ऋण पंद्रह एक्स की घात दो वाई, तो यहाँ पे लिख दीजिए ऋण पंद्रह एक्स की घात दो वाई, इस तरह से ये हल हो जाएगा। इसके बाद में फिर गुणा करना है आपको अब तीन एक्स की घात दो से, तीन एक्स की घात दो का गुणा तीन एक्स की घात दो से ही करना है। तो कैसे होगा, तीन त्रिका नौ हो जाएगा पहले और एक्स की घात हो जाएगी कितनी, चार, नौ एक्स की घात चार, तो यहाँ पे लिख दीजिएगा नौ गुणा एक्स की घात चार। इसके बाद में फिर अगला देखते हैं, तीन एक्स की घात दो का गुणा किससे करना है, ऋण चार एक्स वाई से, ऋण चार एक्स वाई से करना है। तो ऋण चार एक्स वाई से जब आप इसका गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो आ जाएगा आपका ऋण बारह एक्स की घात तीन हो जाएगी और वाई जैसा का वैसा, तो लिखिएगा ऋण बारह एक्स की घात तीन वाई, ठीक है, ये हो गया हल।
इसके बाद में सात एक्स की घात दो वाई से गुणा करेंगे, तीन सात इक्कीस एक्स की घात चार वाई, तो ये आ जाएगा इक्कीस एक्स की घात चार वाई। ठीक है, इस तरह से ये अपना हल हो गया। फिर इसका गुणा करेंगे ऋण नौ एक्स की घात दो वाई की घात दो से, तो ये हो जाएगा ऋण सत्ताईस एक्स की घात चार वाई की घात दो। ठीक है, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा ऋण सत्ताईस एक्स की घात चार वाई की घात दो। ये इस तरह से आपका हल हो गया। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो है हमारा इसमें क्या है, अब ये वाला है ऋण चार एक्स वाई का गुणा करना पड़ेगा आपको सबसे पहले दो एक्स के साथ में, तो क्या आ जाएगा, चार दूनी आठ होगा, ऋण का आएगा है ना, क्योंकि चार के पहले ऋण लगा है यहाँ पे, तो ऋण आठ एक्स की घात दो हो जाएगा और वाई, तो लिखिएगा ऋण आठ एक्स की घात दो वाई। इसके बाद में फिर गुणा करना है ऋण पाँच वाई से, तो ऋण ऋण धन हो जाएगा, हो जाएगा बीस एक्स वाई की घात दो, तो लिख दीजिएगा बीस एक्स वाई की घात दो। इस तरह से ये भरा गई हमारी सारणी। फिर इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और इसका गुणा करेंगे अब तीन एक्स की घात दो से, तो ऋण आ जाएगा पहले क्योंकि चार के पहले लगा है, और चार तिया बारह हो जाएगा, एक्स की घात हो जाएगी तीन, वाई जैसा का वैसा, तो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा बारह एक्स की घात तीन वाई। ठीक है, इस तरह से ये हल हो जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पर आते हैं, इसमें अगले हिस्से पर आते हैं। ऋण चार एक्स वाई का गुणा ऋण चार एक्स वाई से ही करना है, तो ऋण ऋण धन हो जाएगा, चार चौको सोलह, एक्स की घात दो वाई की घात दो, तो ये हो जाएगा सोलह एक्स की घात दो वाई की घात दो। इस तरह से ये वाला प्रश्न भी हमारा हल हो गया। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं अगले वाले हिस्से की। तो इसमें हमें सात एक्स की घात दो वाई से गुणा करना है, तो ऋण आ जाएगा सबसे पहले तो, फिर अट्ठाईस आ जाएगा, चार का गुणा सात से करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस, और x का गुणा x की घात दो से होगा तो x की घात तीन हो जाएगा, और y का गुणा y से होगा तो y की घात दो हो जाएगा। यानी अब हमारे पास आ जाएगा ऋण अट्ठाईस एक्स की घात तीन वाई की घात दो, तो यहाँ पे लिखेंगे आप ऋण अट्ठाईस एक्स की घात तीन वाई की घात दो। इस तरह से आपको ये लिखना है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और इसका गुणा करते हैं किसके साथ में, ऋण नौ X की घात दो वाई की घात दो से, तो ऋण और ऋण हो जाएगा धन, और चार नम हो जाएगा कितना, छत्तीस, एक्स की घात तीन वाई की घात तीन, है ना। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा आप यहाँ पे छत्तीस एक्स की घात तीन वाई की घात तीन, ठीक है, ये हो गया। अब अगले हिस्से पर आते हैं, इसमें हमें अब गुणा करना पड़ेगा किससे, सात एक्स की घात दो वाई से। सबसे पहले दो एक्स से गुणा करेंगे, ठीक है, सबसे पहले दो एक्स से गुणा करेंगे। तो जब दो एक्स से गुणा करेंगे तो क्या होगा, सात दूनी चौदह, एक्स की घात तीन हो जाएगा और वाई जैसा का वैसा, ठीक है। तो लिख दीजिएगा चौदह एक्स की घात तीन वाई, ठीक है। फिर इसके बाद इसका गुणा होगा सात एक्स की घात दो वाई का ऋण पाँच वाई से। तो सबसे पहले तो ऋण लग जाएगा क्योंकि पाँच में है, है ना, सादा पना ऋण पैंतीस हो गया, फिर x की घात दो जैसा का वैसा y की घात भी दो हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा ऋण पैंतीस x की घात दो y की घात दो, ठीक है, ऐसे ये हो गया आपका हल। अब इसको मैं मिटा देता हूँ। अगला क्या है, तीन एक्स की घात दो, तो क्या करना पड़ेगा, सात तिया इक्कीस एक्स की घात चार वाई, तो आपको लिखना पड़ेगा इक्कीस एक्स की घात चार वाई, ठीक है, ये हो गया आपका हल। अब इसके बाद में अगला है ऋण चार एक्स वाई, तो ये हो जाएगा ऋण अट्ठाईस एक्स की घात तीन वाई, तो यहाँ पे लिखिएगा ऋण अट्ठाईस एक्स की घात तीन वाई, ठीक है। फिर इसके बाद में इसका गुणा करना है सात एक्स की घात दो वाई का, सेम संख्या का सेम संख्या में समान संख्या में गुणा होगा तो साथ ही साथ ही उनचास एक्स की घात चार वाई की घात दो हो जाएगा। तो आपको लिखना पड़ेगा उनचास एक्स की घात चार वाई की घात दो। फिर इसके बाद में इसका गुणा होगा ऋण नौ एक्स की घात दो वाई की घात दो से। तो अब कैसे करेंगे आप, सबसे पहले तो ऋण आ जाएगा क्योंकि नौ के पहले लगा है, सात नौ तिरसठ होता है, एक्स की घात हो जाएगी चार वाई की घात हो जाएगी तीन, तो आपको लिखना पड़ेगा ऋण तिरसठ एक्स की घात चार वाई की घात तीन, ठीक है, ये हो गया आपका। अब मैं इसको यहाँ पे मिटा देता हूँ, ठीक है। और अब अगला जो है ये वाला है ऋण नौ एक्स की घात दो वाई की घात दो का गुणा होगा दो एक्स के साथ में, जब इससे होगा तो हो जाएगा ऋण अट्ठारह एक्स की घात तीन वाई की घात दो।
तो इसको लिखना पड़ेगा ऋण अट्ठारह एक्स की घात तीन वाई की घात दो, ठीक है। फिर इसके बाद में ऋण पाँच वाई से गुणा करेंगे तो हो जाएगा ऋण ऋण धन, नौ पंचे हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस एक्स की घात दो वाई की घात तीन, तो ये हो जाएगा पैंतालीस एक्स की घात दो वाई की घात तीन, ठीक है, ऐसा हो गया। फिर इसके बाद तीन एक्स की घात दो से इसका गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा सत्ताईस, तो जाएगा ऋण सत्ताईस एक्स की घात चार वाई की घात दो, तो लिखिएगा ऋण सत्ताईस एक्स की घात चार वाई की घात दो, ठीक है। फिर इसका गुणा कर दीजिए ऋण चार एक्स वाई से, तो ऋण ऋण धन हो जाएगा, नौ चौक हो जाएगा छत्तीस एक्स की घात तीन वाई की घात तीन, तो आपको लिखना पड़ेगा क्या, छत्तीस एक्स की घात तीन वाई की घात तीन। इस तरह से ये हो गया हल। इसके बाद में अगला है सात एक्स की घात दो वाई, इससे गुणा करेंगे आप तो ये हो जाएगा ऋण सबसे पहले आ जाएगा, सात नम तिरसठ भी आ जाएगा, फिर गुणा करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स की घात चार वाई की घात तीन, ठीक है। तो आपको लिखना पड़ेगा ऋण तिरसठ एक्स की घात चार वाई की घात तीन, ठीक है। इस तरह से ये हल हो गया हमारा यहाँ पे, है ना। अब इसके बाद में अंतिम बचा हुआ है दूसरे वाले प्रश्न, तीसरे वाले प्रश्न का ऋण नौ एक्स की घात दो वाई की घात दो, समान संख्या का समान संख्या में, तो ऋण ऋण धन हो जाएगा, नवा नवा इक्यासी एक्स की घात चार वाई की घात चार, ऐसा हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे लिखना है इक्यासी एक्स की घात चार वाई की घात चार। तो बच्चों इस तरह से जो है ये वाला प्रश्न क्रमांक तीन हमने हल कर लिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं प्रश्न क्रमांक चार की, है ना। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक चार हमारे सामने है। क्या लिखा है प्रश्न क्रमांक चार, ऐसे आयताकार बक्सों का आयतन ज्ञात कीजिए जिनकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः निम्नलिखित है। अब देखिए इसे कैसे हल करते हैं। आयत का क्या ज्ञात करना है, आयतन, है ना, आयताकार बक्सों का आयतन ज्ञात करना है। आयतन का सूत्र होता है बच्चों लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, ठीक है। तो ये जो दिया हुआ है इसका गुणा करना है और कुछ नहीं, सरल भाषा में। तो सबसे पहले पहला प्रश्न यहाँ लिखता हूँ, आयताकार बक्स बक्से का आयतन बराबर होता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। तो पहला वाला है, है ना ये, तो पाँच ए गुणा तीन ए की घात दो गुणा सात ए की घात चार। तो कुल मिला के हम इसे जब हल करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह ए की घात तीन गुणा सात ए की घात चार, और जब आप इसे हल करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ पाँच, है ना, एक सौ पाँच ए की घात सात। अब आयतन है तो लंबाई भी है, चौड़ाई भी, ऊंचाई भी है, तो यानी इकाई क्या हो जाएगी, घन, है ना, तो घन इकाई। ये आपका उत्तर हो गया बच्चों, पहला वाला, ठीक है। अब दूसरा वाला एक काम करते हैं, सूत्र यही लिखे रहने देते हैं, बस इसको बदल के संख्या दो कर देते हैं और अब उसमें मान रख देते हैं, ठीक है। इसी तरह से इसको हल करते हैं। तो मान रखें लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई दूसरे वाले का, तो यहाँ पे हो जाएगा दो पी चार क्यू और एट आर, है ना। तो दो चौको आठ पी क्यू का गुना आठ आर से होगा, तो आठ आठ चौंसठ पी क्यू आर घन इकाई। ये दूसरा वाला हमारे यहाँ पे हल हो गया बच्चों, ठीक है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट चाहें तो ले लीजिए। अब हम अगला करेंगे तीसरा वाला। तो तीसरा वाले के लिए भी हमें यही करना है, है ना, लिखे रहने देता हूँ सूत्र में यहाँ पे। तीसरे वाले में अब हम मान रखते हैं एक्स वाई, दो एक्स की घात दो वाई और दो एक्स वाई की घात दो। तो जब एक्स वाई का गुना होगा इसमें तो सबसे पहले हो जाएगा दो एक्स की घात तीन वाई की घात दो का गुना हो जाएगा फिर दो एक्स वाई की घात दो से, तो फिर हो जाएगा दो दूनी चार एक्स की घात चार वाई की घात चार, ठीक है। तो ये हो गया। इस तरह से हमें इसे हल करना था बच्चों, तीसरा वाला। अब चौथे वाले पे आते हैं हम। चौथा वाला कैसे होगा देखिए मैं बताता हूँ आपको।
चौथा वाला जो हमें हल करना है वो कैसे होगा, देखिए ए गुणा टू बी और ये थ्री सी, तो ये हो जाएगा टू ए बी और ये हो जाएगा थ्री सी, ये छः ए बी सी घन इकाई, ये हमारा इसका हल हो गया। ठीक है बच्चों, इस तरह से हमें ये हल करना है, है ना। छः ए बी सी घन इकाई हो गया। तो हमने ये प्रश्न क्रमांक चार के भी चारों प्रश्न हल कर लिए हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं हमारे प्रश्न क्रमांक पाँच की। क्या है प्रश्न क्रमांक पाँच? निम्नलिखित का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो पहले पहला प्रश्न यहाँ पे लिखता हूँ मैं, लिखा हुआ क्या है, एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स, है ना। अब देखिए इसे किस तरह से हल करना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे बहुत ही सरल है, इसका गुणा करना है X Y, Y Z, Z और जेड एक्स का गुणा करना है। तो <clears throat> एक्स भी दो बार है, वाई भी दो बार है, जेड भी दो बार है, तो ये हो जाएगा एक्स की घात दो, वाई की घात दो, जेड की घात दो। अब दूसरे पे आते हैं। दूसरा है ए ऋण ए की घात दो, ए की घात तीन। तो बहुत ही सरल है, ए गुणा ऋण ए गुणा ऋण ए गुणा ए गुणा ए गुणा ए, तो ये हो जाएगा कुल कितने ए हो गए, तीन और तीन छः, है ना। बस ये दो बीच में ऋण के भी हैं यहाँ पे, ये हमें ध्यान रखना है। तो जब गुणा होगा तो चिन्ह पूरे ऋणात्मक हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा ऋण ए की घात छः। ठीक, अब इसके इसके बाद में तीसरा वाला, तीसरा क्या दिया है, दो चार आठ सोलह तो है ही, लेकिन वाई, वाई की घात दो और वाई की घात तीन भी है, है ना। तो दो चार वाई आठ वाई की घात दो सोलह वाई की घात तीन, यही है ना। हाँ, अब इसका गुणा करना है तो दो गुणा चार गुणा वाई गुणा आठ गुणा वाई गुणा वाई गुणा सोलह गुणा वाई गुणा वाई गुणा वाई। ठीक, तो अब इसे हल करना है तो कैसे करेंगे, देखिए सबसे पहले तो दो चौको आठ हो जाएगा, है ना, आठ आठ या चौंसठ, चौंसठ का गुना जब आप सोलह में करेंगे तो आ जाएगा एक हज़ार चौबीस, वाई की घात टोटल हो गई छः, तो एक हज़ार चौबीस वाई की घात छः, ये इस तरह से हमारा हल आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद में अब हम आते हैं चौथे वाले पे। चौथा प्रश्न क्या है, A two B three C, A two B three C और फिर लिखा है सिक्स ए बी सी।
बी सी, ठीक है। तो इसका भी गुणा करते हैं, ए गुना टू बी गुना थ्री सी गुना सिक्स ए बी सी। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो तिया छः छः छत्तीस है ना, तो thirty six A square B square C square, ठीक है। ये हमारा पांचवा हो गया, चौथा हो गया। अब पांचवे पे आते हैं, एक मिनट, हाँ पांचवा है M M N M N P, बीच में ऋण है, M M N M N P बीच में ऋण है, ठीक है। तो अब देखिए कैसे होगा, तीनों के सामने कुछ नहीं है, मतलब एक तो है, है ना। अब एक का गुणा तो एक ही आएगा, उसको तो नहीं लिखने की ज़रूरत। तो ये m गुणा एम एन ऋणात्मक गुणा एम एन पी, तो ये हो जाएगा m की घात तीन, है ना, m की घात एक ऋण पहले लग जाएगा क्योंकि n में है, n की घात हो जाएगा दो और p, अच्छे से लिख देता हूँ, ये हो जाएगा ऋण m की घात तीन n की घात दो p। तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद में आप कोई प्रश्न नहीं है इस प्रश्नावली में, ये अंतिम प्रश्न था पांचवा। तो मुझे उम्मीद है बच्चों आपको ये सभी प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, ये पूरी प्रश्नावली आपको बहुत अच्छे से सरलता समझ में आ गई होगी। और अब हमारी बहुत जल्द मुलाकात होगी बच्चों अगली नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को, समझ पाएँ इस जानकारी को। नए वीडियो में मिलेंगे, जब तक के लिए आपका, आपको मेरा नमस्कार।